दोस्तों, आप सब लोगों को पता ही होगा कि जब भारत के द्वारा तेजस एयरक्राफ्टों का डेवलपमेंट का काम शुरू किया गया था, लगभग तभी तेजस एयरक्राफ्टों के लिए एक सेपरेट इंजनों के डेवलपमेंट का भी काम शुरू किया गया था और उन इंजनों के प्रोजेक्ट को Kaveri Engine कहा जाता है। हालांकि साल 2016 में तेजस एयरक्राफ्टों को इंडियन एयरफोर्स के बेड़े में ऑपरेशनली शामिल करके तेजस को लेकर सक्सेस तो हासिल किया जा चुका है, लेकिन चौवालीस साल हो गया अब तक कावेरी इंजनों को लेकर भारत को कोई सफलता नहीं मिला। हालांकि हाल फिलहाल में एक छोटे सफलता का तो जिक्र किया जा रहा है, जिसे कि kaveri dry engine कहा जाता है, लेकिन इसे भी उतने बड़े सफलता के रूप में नहीं देखा जा रहा है। कुल मिला के अगर देखा जाए तो 44 साल में भारत इस पोजीशन में भी नहीं आया कि कावेरी इंजनों को तेजस एयरक्राफ्टों में इस्तेमाल कर सके। अब दोस्तों, कावेरी इंजनों के डेवलपमेंट का इतिहास को देखा जाए तो इसका शुरुआत असल में तेजस एयरक्राफ्टों के डेवलपमेंट के साथ ही 80 के दशक में हो गया था। भारत के द्वारा जब तेजस एयरक्राफ्टों के डेवलपमेंट को लेकर इरादा बनाया गया, तभी ये भी इरादा बनाया गया था कि तेजस के लिए किसी अन्य देश से इंजनों को परचेज नहीं किया जाएगा, बल्कि भारत अपने खुद के बलबूते पे एक इंजन का डेवलपमेंट करेगा। दोस्तों, कावेरी इंजनों के फेलियर को देखा जाए तो इसके पीछे एक कारण नहीं है, बल्कि कई सारे कारण हैं, जिनमें सबसे पहला कारण तो इंजनों के डेवलपमेंट को लेके आने वाले टेक्निकल इश्यूज है। बेसिकली दोस्तों, इन इंजनों को जब पहली बार रन किया गया तो इंजनों के जो थ्रस्ट है वो काफी कम था और ऊपर से वेस्ट इशू था। मीडिया रिपोर्टों के मुताबिक इंजनों का जो थ्रस्ट कैपेबिलिटी है उसके थ्रस्ट टू वेट रेशियो के मुकाबले में काफी कम होने के वजह से डायरेक्टली इन इंजनों को तेजस एयरक्राफ्टों में इस्तेमाल नहीं किया जा सका और इसी वजह से भारत के द्वारा एफ फोर जीरो फोर इंजनों का चयन किया गया ताकि तेजस एयरक्राफ्टों के प्रोजेक्ट में डिले ना हो। इसके अलावा दोस्तों, इंजनों को डेवलप करने के लिए जो मटेरियल का आवश्यकता है वो भी भारत के पास ना होने के वजह से इन इंजनों के डेवलपमेंट में भारत को लंबे डिले का सामना करना पड़ा और इवन तब भारत के पास मैन्युफैक्चरिंग टेक्नोलॉजी भी उतना उन्नत ना होने के वजह से भारत सही ढंग से तेजस एयरक्राफ्टों के लिए इन इंजनों का डेवलपमेंट नहीं कर सका। जबकि इसके अलावा टेस्टिंग और वैलिडेशन को लेके भी काफी इश्यूज का सामना करना पड़ा है। आप लोगों की जानकारी के लिए बता दूं कि अभी तक भारत के पास टेस्टिंग के लिए प्रॉपर इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है और इसी वजह से ड्राई कावेरी इंजनों को भी हाई ऑल्टीट्यूड टेस्ट के लिए बार-बार भारत को इन इंजनों को रशिया ले जाना पड़ता है। हालांकि दोस्तों, इन हाउस टेस्टिंग के लिए कई तरीके के विंग टर्नलों का डेवलपमेंट अब तक हो चुका है, जो कि काफी हद तक मदद तो करता है, लेकिन प्रॉपर टेस्टिंग को केवल मात्र ऐसे टेस्ट बेड एयरक्राफ्टों के द्वारा ही अंजाम दिया जा सकता है जो कि एक से अधिक इंजनों का उपयोग करता है और हाई ऑल्टीट्यूड में उड़ान भर सकता है। हालांकि दोस्तों, इसके अलावा देखा जाए तो प्रोजेक्ट मैनेजमेंट में भी काफी डिले हुआ, खास करके इस प्रोजेक्ट में लगातार कॉन्फ़िगरेशन और डिजाइन को चेंज किया गया, जिसके वजह से इंजनों के डेवलपमेंट में या फिर कहे तो पहला प्रोटोटाइप को निर्माण करने में भी काफी लंबा समय लग गया।
इसके अलावा अगर देखा जाए तो इंटरनेशनली भी भारत को इंजनों के डेवलपमेंट में कोई भी मदद नहीं मिला और 1998 में जो परमाणु टेस्ट किया गया था, उसके बाद जिस तरीके से भारत के ऊपर प्रतिबंध लगा, उसके वजह से भी इंजनों के डेवलपमेंट में भारत को किसी भी तरीके का कोई मदद नहीं मिला। हालाँकि इसके अलावा भारत में कोई भी डिफेंस प्रोजेक्टों को अगर देखा जाए तो रिसोर्स एलोकेशन और फंडिंग को लेके जो डिले होता है, वो भी एक बहुत बड़ा चिंता का विषय है और कई समय तो चार से पांच साल केवल मात्र डिसीजन को लेने में ही और रिसोर्स एलोकेट करने में ही डिले हो जाता है। हालांकि इसके बावजूद भी अगर देखा जाए तो कावेरी इंजनों को लेके भारत को कई सारे पॉजिटिव सफलता मिल चुका है, जिनमें साल 2023 में ड्राई कावेरी इंजनों के सफलतापूर्वक टेस्ट एक बहुत बड़ा सफलता था। हालांकि ये जो ड्राई kaveri engine है, ये करीबन 46 से लेके 47 किलोन्यूटन तक थ्रस्ट प्रोड्यूस कर सकता है और इसमें फिलहाल कोई आफ्टर बर्नर सेक्शन नहीं है, लेकिन अगर आफ्टर बर्नर सेक्शन का भी उपयोग किया जाता है तब भी ये 73 से लेकर 75 किलोन्यूटन तक ही थ्रस्ट प्रोड्यूस कर पाएगा, जो कि तेजस एयरक्राफ्टों के लिए पर्याप्त तो नहीं है, लेकिन अगर देखा जाए तो इन इंजनों को भारत इस कंडीशन में घातक जैसे अनमैन कॉम्बैट एरियल व्हीकलों में इस्तेमाल कर सकेगा। वहीं पे दूसरी तरफ अगर देखा जाए तो तेजस मार्क वन एयरक्राफ्टों में जो एफ फोर जीरो फोर इंजनों का उपयोग किया जा रहा है वो करीबन 85 किलोन्यूटन तक थ्रस्ट प्रोड्यूस कर सकता है और ऊपर से इन इंजनों में भारत के कंडीशन में करीबन 10 किलोन्यूटन तक कम थ्रस्ट प्रोड्यूस होता है, जिसका सिंपल मतलब यह है कि इन इंजनों का भी क्षमता करीब करीब 75 से लेके 80 किलोन्यूटन के ही दरमियान है। मतलब ड्राई कावेरी इंजनों के थ्रस्ट को अगर और 10 परसेंट तक बढ़ाया जा सकता है तो नो डाउट ये आने वाले समय में तेजस मार्क वन ए एयरक्राफ्टों में इस्तेमाल होने वाले एफ फोर जीरो फोर इंजनों को रिप्लेस कर सकेगा। पर कावेरी इंजनों का जो अल्टीमेट गोल था वो 90 से 95 किलोन्यूटन तक थ्रस्ट प्रोड्यूस करना था और अगर इस अल्टीमेट गोल को भारत के द्वारा अचीव किया जा सकता है तो केवल मात्र तेजस मार्क वन या मार्क वन ए एयरक्राफ्टों के आवश्यकता को ही पूरा नहीं किया जाएगा, बल्कि तेजस मार्क टू जैसे एयरक्राफ्टों के आवश्यकताओं को भी पूरा किया जा सकेगा। फिलहाल तेजस मार्क टू एयरक्राफ्टों में जो ए फोर वन फोर इंजनों का उपयोग किया जा रहा है वो करीब करीब 98 तक किलोन्यूटन थ्रस्ट प्रोड्यूस कर सकता है और भारत के कंडीशन में आने के बाद अगर इसमें 10 किलोन्यूटन तक भी थ्रस्ट कम हो जाता है 88 से लेकर 90 किलोन्यूटन तक थ्रस्ट प्रोड्यूस कर पाएगा। और मीडिया रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि ड्राई कावेरी के सफलता के बाद अब भारत के द्वारा कावेरी 2.0 के ऊपर काम किया जा रहा है, जो कि 90 टू 95 किलोन्यूटन थ्रस्ट वाले इंजन होगा। मतलब आने वाले सालों में हमें तेजस एयरक्राफ्टों में स्वदेशी इंजन देखने का तो मौका मिलेगा, लेकिन इसके लिए शायद भारत को एक लंबा इंतजार करना पड़े। अब दोस्तों, एक तरफ जहां पे तेजस एयरक्राफ्टों का इंजन भारत के लिए एक बहुत बड़ा चिंता का विषय बना हुआ है, तो वहीं पे 114 फाइटर एयरक्राफ्टों के टेंडर में एक लंबे डिले के बाद आखिरकार कुछ अच्छा खबर सुनने को आ रहा है।
आप लोगों को पता ही होगा कि साल 2018 में इंडियन एयरफोर्स की तरफ से 114 फाइटर एयरक्राफ्ट को खरीदने को लेकर एक रिक्वेस्ट फॉर इंफॉर्मेशन जारी किया गया था और अब रिपोर्टों में दावा किया जा रहा है कि एटलीस्ट छह साल के इंतजार के बाद अब ये जो टेंडर है ये अपने रिक्वेस्ट फॉर प्रपोजल के स्टेज के नजदीक आ चुका है। अब दोस्तों ये जो 114 फाइटर एयरक्राफ्टों का टेंडर है इसे इंडियन एयरफोर्स के one of the most important tender के रूप में देखा जा रहा है, क्योंकि ये इंडियन एयरफोर्स में कम से कम पांच से छह स्क्वाड्रन एयरक्राफ्टों के संख्या को जहां पे इंक्रीज करेगा तो वहीं पे कई सारे जो एयरक्राफ्टों को पहले ही रिटायर्ड किया जा चुका है उन एयरक्राफ्टों का जगह भी इन 114 फाइटर एयरक्राफ्टों के द्वारा भरा जाएगा। और दोस्तों करीब करीब छह साल के इंतजार के बाद अब रिपोर्टों में दावा किया जा रहा है कि जल्द ही इन एयरक्राफ्टों के टेंडर को लेकर रिक्वेस्ट फॉर प्रपोजल जारी हो सकता है और संभावित साल 2025 के मध्य तक, मतलब आने वाले आठ से नौ महीने के अंदर ये टेंडर जारी हो जाएगा। हालांकि अगर इसमें डिले भी होता है तब भी साल 2026 के शुरुआती समय तक रिक्वेस्ट फॉर प्रपोजल जारी कर दिया जाएगा। अब दोस्तों रिक्वेस्ट फॉर प्रपोजल इन एयरक्राफ्टों के टेंडर में एक बहुत ही महत्वपूर्ण हिस्सा है और इसके बाद ही प्रोसेस को आगे बढ़ाया जा सकता है। हालांकि रिक्वेस्ट फॉर प्रपोजल के अलावा और भी कई तरीके के स्टेप को इंडियन एयरफोर्स के द्वारा अंजाम दिया जाना है, जिनमें वैलिडेशन प्रोसेस भी शामिल है। और एक बार रिक्वेस्ट फॉर प्रपोजल इशू हो जाने के बाद ये वैलिडेशन प्रोसेस को आगे बढ़ाया जाएगा, जिसके अंतर्गत इंडियन एयरफोर्स के द्वारा अपने टेक्निकल और ऑपरेशनल रिक्वायरमेंटों को पूरा करने के लिए इन एयरक्राफ्टों को जांचा जाएगा। और दोस्तों इस जांच पड़ताल को ही टेक्निकल एवाल्यूएशन स्टेज कहा जाता है, जिसके अंतर्गत ये देखा जाएगा कि जिन एयरक्राफ्टों का ऑफर इंडियन एयरफोर्स के सामने हुआ है उन एयरक्राफ्टों के द्वारा इंडियन एयरफोर्स के कितना हद तक रिक्वायरमेंटों को पूरा किया जा सकता है। हालांकि टेक्निकल एवोल्यूशन के बाद सिलेक्शन प्रोसेस और नेगोशिएशन प्रोसेस को अंजाम दिया जाएगा, जो संभावित साल 2026 के अंत से पहले शुरू कर दिया जाएगा। सिलेक्शन प्रोसेस के अंतर्गत बेसिकली ये देखा जाएगा कि कौन कौन से एयरक्राफ्ट इंडियन एयरफोर्स के रिक्वायरमेंटों को पूरा करने के साथ साथ टेंडर के शर्तों को भी पूरा कर रहा है और भारत के सामने तय समय तक अवेलेबल हो सकेगा। और दोस्तों जो नेगोशिएशन प्रोसेस है उसके अंतर्गत असल में प्राइस को नेगोशिएट करने के साथ साथ ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी के टर्म्स एंड कंडीशन को नेगोशिएट किया जाएगा, जो संभावित साल 2027 में अंजाम दिया जाएगा। अब दोस्तों इसके बाद एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि जो फाइनल प्रोसेस है, मतलब डील के ऊपर हस्ताक्षर का जो काम है वो साल 2026 के अंत या साल 2027 तक अंजाम दे दिया जाएगा और उसके बाद एयरक्राफ्टों के निर्माण के लिए भारत में मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी को तैयार किया जाना है, जिसमें कम से कम तीन से चार साल का समय लगेगा। और इस हिसाब से अगर देखा जाए तो भारत में इन एयरक्राफ्टों का जो प्रोडक्शन का काम है वो संभावित साल 2030 तक ही शुरू हो सकता है। हालांकि उससे पहले आशा किया जा रहा है कि इंडियन एयरफोर्स को तेजस मार्क वन ए एयरक्राफ्टों का डिलीवरी काफी हद तक हो जाएगा और तेजस मार्क टू एयरक्राफ्टों का भी डिलीवरी शुरू कर दिया जाएगा। हालांकि अगर साल 2030 से भी इन एयरक्राफ्टों का प्रोडक्शन शुरू होता है तो एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि साल 2033 तक इन एयरक्राफ्टों का डिलीवरी इंडियन एयरफोर्स को हो सकता है। पर इन सभी चीजों में फिलहाल डिपेंड करता है कि गवर्नमेंट के तरफ से जिन इनिशिएटिवों को लिया जा रहा है उन इनिशिएटिवों में सही समय पे काम होता है कि नहीं। दोस्तों एम आर ए टेंडर को अगर देखा जाए तो फ़िलहाल इस टेंडर के अंतर्गत इंडियन एयरफोर्स के सामने टोटल आठ अलग अलग एयरक्राफ्टों का ऑफ़र हुआ है, जिनमें सबसे अधिक एयरक्राफ्ट मतलब तीन एयरक्राफ्टों का ऑफ़र असल में अमेरिका के द्वारा किया गया है और अमेरिकी कंपनी लॉकहीड मार्टिन के तरफ़ से जहाँ पे एफ़ ट्वेंटी नामक सिंगल इंजन मल्टी रोल एयरक्राफ्टों का ऑफ़र किया गया है तो वहीं पे बोइंग कंपनी के तरफ़ से दो इंजन वाले मीडियम क्लास के एफ़ एटीन सुपर हॉर्नेट और दो इंजन वाले हैवी वेट क्लास के एफ़ फिफ्टीन ई एक्स एयरक्राफ्टों का ऑफ़र हुआ है। रशिया के द्वारा दो एयरक्राफ्टों का ऑफ़र किया गया है, जिनमें पहला तो है दो इंजन वाले मीडियम क्लास के मिग थर्टी फाइव एयरक्राफ्ट, जबकि दूसरा है दो इंजन वाले हैवी वेट क्लास के Sukhoi S U thirty five aircraft. जबकि इसके अलावा यूरोप के अंदर से भी तीन अलग अलग एयरक्राफ्टों का ऑफ़र हुआ है, जिनमें स्वीडन के तरफ़ से हल्के वज़न के सिंगल इंजन वाले ग्राइपिन एयरक्राफ्टों का जहाँ पे ऑफ़र किया गया है तो वहीं पे यूरोपियन कंसोर्शियम के द्वारा दो इंजन वाले मीडियम वेट कैटेगरी के यूरोफाइटर टाइफून और डैसॉल्ट एविएशन के तरफ़ से दो इंजन वाले मीडियम वेट कैटेगरी के डैसॉल्ट राफेल एयरक्राफ्टों का ऑफ़र हुआ है। अब दोस्तों देखना यह है कि रिक्वेस्ट फॉर प्रपोजल कब तक जारी होता है और उसके बाद इंडियन एयरफोर्स के तरफ़ से इन आठ एयरक्राफ्टों में से कौन से एयरक्राफ्ट को चुना जाता है। दोस्तों आप लोगों को क्या लगता है कि इन आठ एयरक्राफ्टों में से कौन सा एयरक्राफ्ट एमआरएफए टेंडर का विनर हो सकता है? कमेंट करके अपने राय अवश्य दीजिए। दोस्तों आज के इस वीडियो को यहीं पे ही करते समाप्त। किसी और एक दिन किसी और एक वीडियो में मिलेंगे। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।